देखिए, जैसे कि आप जानते हैं, मैं टाइम टू टाइम आपके लिए अच्छी से अच्छी स्कॉलरशिप स्कीम लेके आता रहता हूँ। आज की वीडियो में भी मैं आपके लिए एक स्पेशल स्कॉलरशिप स्कीम लेके आया हूँ, जहाँ पर आपको अच्छा खासा अमाउंट आपकी पढ़ाई के लिए आपको मिल सकता है। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्कॉलरशिप का जो नाम है वो है रोल्स रॉय, जो कार कंपनी है, लोगो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। तो जितनी भी बड़ी कंपनियाँ होती हैं या फाउंडेशन होती हैं, वो टाइम टू टाइम स्टूडेंट्स को पढ़ाई के लिए पैसा देती रहती हैं स्कॉलरशिप के माध्यम से, ताकि बच्चे आगे पढ़ाई करें, आगे बढ़ें और देश आगे बढ़े। ठीक है, तो काफ़ी हेल्प करती हैं बड़ी बड़ी कंपनियाँ। तो रोल्स रॉय भी यहाँ पर एक फाउंडेशन, एक स्कॉलरशिप लेकर आई है, सॉरी। तो स्कॉलरशिप का नाम है Rolls Royce scholarship for women engineering students. ठीक है, तो नाम से हिसाब समझ आ रहा है कि जो इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं, जो इंजीनियरिंग फील्ड से अभी पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए ये स्कॉलरशिप है। ठीक है, और नीचे देखिए लिखा हुआ साफ साफ एम्पावरिंग फ्यूचर वुमेन इंजीनियर्स, यानी कि स्पेशल कैटेगरी इनकी है कौन सी, वुमेन। ठीक है, यहाँ पर वुमेन का फोटो लगा रखा है, तो स्पेशल लड़कियों के लिए ही ये स्कॉलरशिप है। ठीक है, तो अगर आप एक लड़के हो तो ये वीडियो आप देख लो, बेशक आप किसी को शेयर कर देना अपनी बहन वगैरह को, ताकि उनकी हेल्प हो सके। ठीक है, बाकी लड़कों के लिए तो मैं वीडियोस बनाता रहता हूँ, तो ये स्पेशल लड़कियों के लिए ही वीडियोस है, बाकी आप अपनी बहन को ये शेयर कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर स्कॉलरशिप का जो अमाउंट है वो है थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा अमाउंट है एक तरह से पढ़ाई के नज़रिए से देखा जाए तो। ठीक है, यहाँ पर आपको आना है नीचे, पेज का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ठीक है, यहाँ पर आप नीचे आओगे, सबसे पहले आप बात करते हैं हम एलिजिबिलिटी की, जो कि इम्पोर्टेंट है। तो जो भी स्टूडेंट फर्स्ट ईयर या फिर सेकंड ईयर या फिर थर्ड ईयर में है इस साल, यानी कि 2023 में अगर आप फर्स्ट ईयर में आओगे, सेकंड ईयर में आओगे या थर्ड ईयर में आओगे, ठीक है, तो आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, सिर्फ फीमेल स्टूडेंट्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ध्यान रखना। ठीक है, फर्स्ट ईयर में या सेकंड ईयर में या थर्ड ईयर में आप इस साल 2023 के अंदर आओगे तो, पढ़ाई करोगे तो। ठीक है, फील्ड की बात करूं तो आप अगर एरो स्पेस या मरीन या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर कंप्यूटर या ईटीसी लिखा हुआ है, ठीक है, तो आप किसी भी कैटेगरी से हो एक तरह से अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। ठीक है, आपका जो कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है आपकी, वो ए आई सी टी ई से रिकॉग्नाइज होनी चाहिए। इसके अलावा सेकंड पॉइंट है वो है कि जो स्टूडेंट है उनके टेंथ और ट्वेल्थ क्लास में मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। ठीक है, सिक्सटी से वैसे अबव होना चाहिए, तो कम से कम इकसठ परसेंट मान लो आपके मार्क्स होने चाहिए टेंथ और ट्वेल्थ दोनों में, कम से कम, ज़्यादा हो तो अच्छी बात है, पर इससे कम नहीं होना चाहिए। फैमिली इनकम की बात करूँ तो four lakh rupees per annum से कम आपकी इनकम, फैमिली इनकम होनी चाहिए, परिवार की वार्षिक आय चार लाख रुपए से कम होनी चाहिए, ठीक है। Open for students from pan India, यानी कि आप इंडिया में कहीं पर भी रहते हो, किसी भी स्टेट में अप्लाई आप कर सकते हो, एलिजिबल हो, ठीक है। बेनिफिट बता दिया मैंने आपको, थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का आपको यहाँ पर एक रिवॉर्ड मिलेगा, एक अमाउंट मिलेगा जिसको आप अपनी पढ़ाई में यूज़ कर सकते हो, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स की बात करें यहाँ पर तो पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपकी, address proof, Aadhaar card, class tenth और ट्वेल्थ की सेल्फ अटैच्ड कॉपी, यानी कि फ़ोटो कॉपी निकाल के उस पर आप अपने साइन कर देना, सेल्फ अटैच हो जाएगी वो, ठीक है। इसके अलावा प्रीवियस एकेडमिक ईयर मार्कशीट, जैसे कि मान लीजिए आप री अप्लाई कर रहे हो इसी स्कॉलरशिप के लिए, या फिर आप सेकेंड ईयर में आ रहे हो, फर्स्ट ईयर में ऑलरेडी ले चुके हो, थर्ड ईयर में आ रहे हो, सेकेंड ईयर में ऑलरेडी ले चुके हो, तो उनके लिए ये वाला चीज़ है, ठीक है। इसके अलावा जो आप अभी पढ़ाई कर रहे हो उसका प्रूफ क्या है, यानी कि कॉलेज का आईडी प्रूफ हो गया, एडमिशन फीस वगैरह हो गया, उसका प्रूफ आप देना पड़ेगा। इसके अलावा अंडरटेकिंग देनी पड़ेगी जो कि कॉलेज से यहाँ पर सेंक्शन की जाएगी। और लास्ट में बैंक अकाउंट की डिटेल, क्योंकि जो पैसा आपको मिलेगा वो आपके इसी बैंक अकाउंट में मिलेगा, ठीक है। तो उसका कैंसिल चेक या फिर आप पासबुक की कॉपी यहाँ पर दे सकते हो, ठीक है। यहाँ पर नीचे हम बात करें अप्लाई करने की, तो बहुत सिंपल स्टेप है। यहाँ पर आपको Apply Now का ऑप्शन मिलेगा, इसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसके बाद आपको अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। अप्लाई करने के बाद डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपको सब कुछ अपलोड करना पड़ेगा, जो डॉक्यूमेंट्स आपको बताया था मैंने अभी। इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। ऑनलाइन आपका सारा काम हो जाएगा ख़त्म, आपको इन डॉक्यूमेंट्स को कहीं पर भी भेजने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर कि प्रोसेस क्या है, किस तरीके से आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा या किस तरीके से यहाँ पर स्कॉलरशिप दी जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप सिंपली क्लिक करोगे तो प्रोसेस बहुत सिंपल है। यहाँ पर सबसे पहले एक मेरिट बेस यहाँ पर लिस्ट निकाली जाएगी, मतलब जितने भी स्टूडेंट्स फॉर्म भरेंगे उनके मार्क्स के बेस पे यहाँ पर एक लिस्ट निकाली जाएगी, मेरिट बेस्ड लिस्ट। और जो उस लिस्ट में शॉर्टलिस्ट होंगे उनके होंगे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, उसके बाद आपका टेलीफोनिक इंटरव्यू होगा और उसके बाद फेस टू फेस आपका इंटरव्यू होगा और उसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा और आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पर ये पूरा प्रोसेस है। इसके बाद बात करें कि अगर आप फ़िलहाल बीटेक प्रोग्राम अभी पढ़ रहे हो फाइनल ईयर में तो अप्लाई कर सकते हो, तो बिल्कुल अप्लाई आप कर सकते हो, ठीक है, बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात यहाँ पर नहीं है। इसके बाद सेकंड है यहाँ पर, थर्ड सॉरी थर्ड है आ, ये जो स्कॉलरशिप है ये वन टाइम होती है या फिर हर बार मिलती है? तो देखिए ये जो स्कॉलरशिप है वन टाइम रहती है नॉर्मली, मतलब कि आपको एक बार में पैसा मिल जाएगा, हर महीने नहीं मिलेगा, एक बार में पैसा मिल गया, उसके बाद आप नेक्स्ट ईयर में पहुंचोगे और ये जो कंपनी है वो नेक्स्ट ईयर में स्कॉलरशिप निकालेगी तो आप रीअप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर how will the scholarship amount, ये स्कॉलरशिप का जो पैसा है वो कैसा मिलेगा, तो डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में मिलेगा, जो बैंक अकाउंट आप यहाँ पर अटैच करोगे, ठीक है। लास्ट यहाँ पर है आपका मिनिमम परसेंटेज कितनी होनी चाहिए स्कॉलरशिप लेने के लिए, तो बता दिया मैंने आपको टेंथ ट्वेल्थ में आपके मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। फीमेल जो स्टूडेंट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, बहुत बढ़िया स्कॉलरशिप है, आसान तरीका है। इसके अलावा जो इंटरव्यू क्वेश्चन है वो सब मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ कि कौन-कौन से स्टूडेंट्स, कौन-कौन से इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसकी वीडियो आपको मेरे चैनल पर ऑलरेडी मिल जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो को ख़त्म करता हूँ। इसके अलावा कुछ डाउट है आपको प्लीज़ कमेंट कर देना, ये स्कॉलरशिप के बारे में कुछ कहना है तो भी लिख देना, बाकी और स्कॉलरशिप आपको चाहिए तो प्लीज़ आप बता देना, ठीक है। एक लास्ट चीज़ मैं बताना चाहूँगा जो कि बताना भूल गया था कि इस स्कॉलरशिप की जो लास्ट डेट है वो है इकतीस अगस्त 2023, ठीक है। तो अभी चल रहा है हमारा जुलाई, तो अभी आपके पास करीब पूरे दो महीने बचे हैं लगभग, तो अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। Thank you very much.